नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सबका दोस्तो जनवरी साल 2020 से मैंगनेटिक स्ट्रिफ वाले ATM कार्ड काम नहीं करेंगे 31 दिसम्बर के बाद मैंगनेटिक स्ट्रिफ वाले ATM कार्ड स्माल नहीं हुपाएंगे 31 दिसम्बर 2019 के बाद आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो सकता है RBI के दिशा निर्देशों के मताबिक सभी भारतिय बैंकों को अपने ग्रहाकों को देवे मैंगनेटिक डिबिट कार्ड रिप्लेस करने होगे ऐसा नहीं करने पर बैंक एटियम कार्ड को ब्लॉक कर देंगे प्रीटेक आपको इन कार्ड को बदल कर नए एमवी कार्ड देने होगे वहीं SBI, PNB, SDFC बैंक, ICICI बैंक और अन्य बैंकों के उन सभी ग्रहाकों को नए साल पर मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है जो पुराने डबिट कार्ड या मैंगनेटिक डबिट कार्ड समाल कर रहे हैं उन ग्रहाकों के पास दो दिन का वक्त बचा है एटियम फ्रॉट के बढ़ते मामले को देखते हुए नए एमवी चिप वाले डबिट कार्ड अनिवारी किये गए है अगर आपके पास भी अभी तक पुराने एटियम कार्ड ही है तो बिना देर किये उसे फॉरण बदल वाले इसके लिए आपको ज़ादा परिशान होनी की भी जरूरत नहीं है आप असानी से अपने बैंक के ब्रांच में जाकर नए एटियम कार्ड के लिए आविदन कर सकते हैं SBI ने बदला एटियम से कैश निकाले का नियब SBI ने एक जनबरी 2020 से एटियम से कैश निकालने के नियब में बदलाव किया है अगर आप भी SBI के खाताधारक हैं तो पहले इस नियम के बारे में जाले और समझ लिकी नए साल में एटियम से कैश निकाले के लिए आपको क्या करना होगा SBI ने एटियम से होने वाले फ्रॉड को रोपने के लिए एटियम से कैश विड्रॉल के नियम में बदलाव किया है नए नियम के तहट SBI के खाताधारकों को एक जनबरी 2020 से रात में एटियम से पैसा निकाले के लिए OTP अनियवारे होगा SBI खाता धारकों को एक जन्वरी से रात 8 बजी से लेकर सुबह 8 बजी तक ATM से कैश निकाले के लिए OTP डालना ज़रूरी होगा वही 10,000 रुपे से अधिक की निकासी बिना OTP की नहीं हो पाएगी दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर करें दनने वाद